ਅੱਖੀਆਂ ਚੁੱਕਣਾ ਮੈਂ ਵੱਲ ਪਹਾੜਾਂ, ਮਦਦ ਲਈ ਯਸੂ ਨੂੰ। ਮਦਦ ਲਈ ਯਸੂ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂ। ਅੱਖੀਆਂ ਚੁੱਕਣਾ ਮੈਂ ਵੱਲ ਪਹਾੜਾਂ, ਮਦਦ ਲਈ ਯਸੂ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂ। ਮਦਦ ਲਈ ਯਸੂ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂ। ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਨੂੰ ਰੱਬ ਆਪੇ ਆਇਆ, ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਨੂੰ ਯਸੂ ਆਪੇ ਆਇਆ। ਉਸਨੇ ਧਰਤੀ ਆਕਾਸ਼ ਬਣਾਇਆ, ਯਸੂ ਨੇ ਧਰਤੀ ਆਕਾਸ਼ ਬਣਾਇਆ। ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੇ ਹੁਲਾਰਾ, ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇਵੇ ਹੁਲਾਰਾ। ਮਦਦ ਲਈ ਯਸੂ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂ, ਮਦਦ ਲਈ ਯਸੂ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂ। ਆਪੇ ਮੇਰਾ ਯਹੋਵਾ ਤਾਲਾ, ਤਾਲਾ, ਤਾਲਾ। ਆਪੇ ਮੇਰਾ ਯਹੋਵਾ ਤਾਲਾ, ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਓ ਛਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਓ ਛਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ। ਸ਼ੁਕਰ ਉਸੇ ਦਾ ਹਰਦਮ ਗੁਜ਼ਾਰਾਂ, ਸ਼ੁਕਰ ਉਸੇ ਦਾ ਹਰਦਮ ਗੁਜ਼ਾਰਾਂ। ਮਦਦ ਲਈ ਯਸੂ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂ, ਮਦਦ ਲਈ ਮੈਂ ਯਸੂ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂ। ਅੱਖੀਆਂ ਚੁੱਕਣਾ ਮੈਂ ਵੱਲ ਪਹਾੜਾਂ, ਮਦਦ ਲਈ ਯਸੂ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂ। ਮਦਦ ਲਈ ਮੈਂ ਯਸੂ ਨੂੰ ਪੁਕਾਰਾਂ। आला रबाना है तेले। हम्म। सबको जय यीशु मसीह की। Hallelujah, hallelujah. Hmm. Lord, we bless you early morning. As the day breaks, Lord, as the day dawns, as there is light on the horizons, we come before you. Hallelujah. भाई और बहनों, ध्यान से सुनिए एक बात। परमेश्वर <clears throat> यहोवा पिता, परमेश्वर यहोवा अय्यूब के आगे प्रकट होता है। 38 चैप्टर में, <clears throat> 38 चैप्टर से लेके अय्यूब की पुस्तक के एंड तक बहुत अद्भुत बातें हैं वचन में। जब यहोवा परमेश्वर प्रकट होता है यहोवा परमेश्वर लगभग नियरली सिक्सटी ऐसे डीप रेवलेशन की बातें करता है अयूब से, सवाल करता है। उनमें से एक बड़ा अलौकिक सवाल है, सभी पारलौकिक सवाल हैं जो यहोवा परमेश्वर अयूब से पूछता है। लेकिन वहाँ पे यहोवा परमेश्वर अयूब से पूछता है have you ever commanded the morning क्या तूने सुबह को कभी हुक्म दिया है? वो जो हिब्रेइक फ्रेज है, अगर उसे आप बारीकी में अध्ययन करेंगे हिब्रेइक पर्सपेक्टिव में, यहोवा परमेश्वर अयूब से ये कह रहा है कि अयूब, <clears throat> क्या सुबह होने से पहले जाग के तूने मॉर्निंग को हुक्म दिया है? Did have you spoken to the morning that the day will bring blessing for you early morning तूने उठ के सुबह जब हो रही है तो सुबह को हुक्म दिया है कि पूरा day the day will bless you that the whole day will bring God's favor on you, God's blessing on you, that the whole day will make the face of the Lord shine upon your countenance. So प्रभु उससे कह रहा है कि अर्ली मॉर्निंग उठ के मॉर्निंग को कमांड करना है। <clears throat> फिर परमेश्वर वहाँ पे एक बात अयूब से कह रहा है कि क्या तूने अर्ली मॉर्निंग उठ के इस यूनिवर्स को, ये जो ब्रह्मांड है, हमारे ऊपर जो स्काई है, प्रभु कह रहा है ये गारमेंट की तरह है, चद्दर की तरह है आकाश। जैसे व्यक्ति सुबह अपने बेड से उठता है <clears throat> और अपने बिस्तर की चद्दर को झाड़ता है तो परमेश्वर अयूब से सवाल कर रहा है, क्या तूने अर्ली मॉर्निंग उठ के क्या तू झाड़ सकता है इसे ब्रह्मांड को, ताकि इससे गंदगी दूर हो जाए? सो जो सीक्रेट है अयूब की पुस्तक में बड़े गहरे हैं। जब परमेश्वर बात करता है अर्ली मॉर्निंग उठने की, अराइज करने की, तो परमेश्वर अयूब से बता रहा है कि ब्रेक ऑफ the day में मेरे नाम में तू अपने पूरे दिन को सेट कर सकता है, ताकि दिन तेरे ऊपर ब्लेसिंग लेके आए। और अर्ली मॉर्निंग हर तरह की गंदगी को तू झाड़ सकता है। देखिए कितनी डीप बातें हैं खुदावंद के कलाम में, वेरी वेरी डीप थिंग्स। मसीह लोग तो दिन भर सोए रहते हैं, अर्ली मॉर्निंग सोते रहते हैं। वेस्ट में ये सिस्टम नहीं है कोई। हमारे देशों में, भारत में देखिए लोग गुरुद्वारे में सुबह चार बजे पाँच बजे उठ के शुरू हो जाते हैं। टेम्पल्स के अंदर अर्ली मॉर्निंग सब कुछ किया जाता है। ये विधियाँ, ये भेद यहोवा के कलाम में लिखे हैं। <clears throat> लेकिन अर्ली मॉर्निंग की आराधना, प्रार्थना के महत्व को चर्च ने जाना नहीं, क्योंकि चर्च पूरी वेस्टर्नाइज्ड है। उपवास रखना, प्रार्थना करना, सुबह उठ के परमेश्वर को ढूंढना, ये चीज़ें <clears throat> क्योंकि कलीसिया वेस्ट की पद्धति पे चलती है, जबकि बाइबल ईस्टर्न किताब है। यीशु मसीह ईस्ट ईस्ट में पैदा हुए हैं। यीशु मसीह ईस्टर्न जिसे कि कहिए गुरु हैं। Eastern tradition, eastern culture, eastern बातें यीशु मसीह सिखा रहे हैं। तो अर्ली मॉर्निंग उठ के प्रार्थना करना बहुत सारे मसीहों के बस की बात नहीं है। तो दुनिया के लोग <clears throat> इस यूनिवर्स को सेट कर रहे हैं अर्ली मॉर्निंग उठ के। आज हम <clears throat> यहोवा के नाम में let us arise in the name of a beloved Father. Hallelujah. And let us command the morning. Let us command the universe. Hallelujah. <clears throat> But in His name, in His authority, in His power. Hallelujah. Mm, hallelujah. <clears throat> Lord, we bless you. Lord, we come before you as the day dawns. At the break of the day, Lord, we put our petitions at your feet. Lord, we worship you. We come to adore you this morning, to magnify your glorious name. Lord, to exalt you, hallelujah. <clears throat> To exalt you, King of glory. We come into your presence to exalt you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We exalt you, exalt you. We worship you, we worship you. We magnify you, Jesus Christ of Nazareth. Jesus Christ, the King of glory. Jesus Christ, the King of glory. <clears throat> Jesus Christ, the King of kings. Jesus Christ, the King of glory. Jesus Christ, the King of kings. Jesus Christ, the King of kings. <clears throat> Blessed Jesus Christ, the King of kings.
Blessed Jesus Christ, the King of Kings. Blessed Jesus of Nazareth, the King of Kings. Hallelujah. आइए मिलके सराफीमों को ज्वाइन करें। सराफीमों को, सराफ, they are <clears throat> the living creatures. They are among the highest order of the angelic being. Having six wings, with two they cover their face, with the other two they cover their feet, the body, and with the rest two they keep flying. And they are right before the majestic throne of the King of the universe, the Creator of Vinu Malachinu, Yahusha HaMashiach, the Creator, hallelujah, of heaven and the earth. And they worship him before his throne. And they've been doing this since time immemorial. And they say, <clears throat> they make only one proclamation. They say, Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. That is all they say. Holy, holy, holy <clears throat> is the Lord God Almighty. They say, Kadosh, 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 Hashem Yahuwah Sabayo. मेरे संग बोले, कदूश कदूश कदूश, हशेम याहुआ सबायो। कदूश कदूश कदूश, हशेम याहुआ सबायो। कदूश कदूश कदूश, हशेम याहुआ सबायो। कदूश कदूश कदूश। हम्म हशेम याहुआ सबायो। कदूश कदूश कदूश, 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 हशेम याहुआ सबायो। Make this proclamation with me. Kadosh, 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 Hashem Yahuwah Sabayo. Kadosh, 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 Hashem Yahuwah Sabayo. Kadosh, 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 Hashem Yahuwah Sabayo. Holy, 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 Lord God Almighty. Kadush, Kadush, Kadush. Hashem Yahuwah Sabayo. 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 <clears throat> Kadush, Kadush, Kadush. Hashem Yahuwah Sabayo. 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 Hmm. Kadush, Kadush, Kadush. Hashem Yahuwah Sabayo. Kadush, Kadush, Kadush. Hashem Yahuwah Sabayo. Kadush, Kadush, Kadush. Hashem Yahuwah Sabayo. Holy, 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 Lord God Almighty. Early in the morning, my song shall rise to thee. Holy, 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 merciful and mighty, God in three persons, blessed Trinity. <clears throat> Hmm. गाइए मेरे साथ। Holy, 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 Lord God Almighty. Early in the morning, my song shall rise to thee. Holy, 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 merciful and mighty, God in three persons, blessed Trinity. Hallelujah. गाइए मेरे साथ। Holy, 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 Though the darkness hide thee, though the eyes of sinful man thy glory may not see, only thou art holy, there's none besides thee, perfect in power, in love and purity. Holy, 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 holy Lord, holy, you are holy, Lamb on the throne, holy God of Israel, holy God of my father Abraham, holy you are holy God of my father Isaac, God of my father Jacob. Holy you are God of the tribes of Israel. Holy, the whole universe worships you. Heaven and the earth glorify you. The sun and the moon and the star, they magnify you. Lofty mountains speak of your grandeur. The water in the oceans talk of your majesty. The flower, the plant, the trees, they worship you. <clears throat> They worship you in the dark when there are millions light bugs. They talk how infinite are you. When beautiful butterflies with myriad fascinating co- colors, they keep flipping their wings and fly on glorious flowers. Lord, that talks about your beauty and your splendor. Oh Lord, you created the animals, the reptiles, the mammal, the birds that fly in the horizon. How great you are! How great you are! Your wisdom is infinite. Oh Lord, who can compare in your majesty? <clears throat> Lord, you are creative, innovative. There is none like you. There is none besides you, O Lord. You are holy, God of Israel. You are holy, God of Israel, Hashem, Yahuwah, Rapha, you are God who heals. Hashem, Yahuwah Rapha, you are God who cut covenant of healing. You said, I am the Lord your God that healeth thee. Lord, if we walk in your statutes, if we keep your commandments, and if we honor the covenant, Lord, then you are Yahuwah Rapha, Hashem Yahuwah Rapha, the Lord who heals us of all diseases. And Lord, you deliver us from all afflictions. And Lord, you rescue us from the evil clutches of the enemy. Lord, you always bail us out. The righteous fall seven times, but the Lord would lift him up. Lord, <clears throat> you never abandon us into the hands of the enemy. You brought back the captivity of Job, your word says. Job was in the hands of seven headed Leviathan. The seven headed Leviathan, Lord, you talk about Job 41 42. He was the one who came against Job and he put Job in prison. He took Job captive. Job was in exile. That's why God wasn't hearing him. But God delivered his captivity. Hallelujah. Lord, Lord, you are so mighty. You are so glorious. Hallelujah. We worship your majesty. Lord, we worship your holiness. We worship your purity. We worship your sanctity. You are a holy God. Yahuwah Rapha. Hashem Yahuwah Rapha. Lord heals. The Lord delivers. The Lord rescues. Hallelujah. Hashem Yahuwah Siddiqinu. Hashem Yahuwah Siddiqinu. The Lord is my righteousness. Lord, you are our righteousness. Lord, we have obtained right standing in you. Lord, through your blood, we have right relationship with God. Hallelujah. Yahuwah <clears throat> Hashem Yahuwah Siddiqinu का मतलब होता है यहोवा हमारी धार्मिकता। हशेम याहुआ राफा का मतलब होता है यहोवा हमारा चंगा करने वाला परमेश्वर। यहोवा हमारी राइचियसनेस है। यहोवा हमारी ढाल है। वो हमें कवर करता है, हमें ढांकता है। हालेलुया। <clears throat> वो हमें यीशु मसीह के लहू में ढांकता है। वो हमें यीशु मसीह की धार्मिकता के वस्त्र देता है। जैसे यहोवा पिता ने जब आदम और हवा को अदन के बाग में से निकाला, उसने उन्हें निकालने से पहले एक निर्दोष जानवर का वध किया, उसका खून जगवेदी पे छिड़का, बिना लहू बहाए पापों की क्षमा नहीं। फिर यहोवा पिता ने उस जानवर की चमड़ी के स्किन के कपड़े बना के उन दोनों को पहना दिए। भाई और बहनों, <clears throat> हमारे मुक्तिदाता, हमारे नजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह के जलाली खून को बहाया गया। उसके खून से हमें छुटकारा मिला, नजात मिली, उसके लहू के द्वारा हम धो दिए गए और उसी की स्किन को, हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह की स्किन से यहोवा पिता ने हमें ढांक दिया है। आप खुदावंद यीशु मसीह की स्किन से, उसके जलाल से, उसकी ग्लोरी से कवर किए गए हो। हालेलुया। हमारी धार्मिकता, हमारी राइचियसनेस हमारी नहीं है। हम अपनी राइचियसनेस नहीं ढूंढ रहे इस दुनिया में। हालेलुया। इंसान की righteousness is like filthy rags, गले और सड़े चिथड़ों की मानिंद है इंसान की अपनी धार्मिकता। हम we walk in the righteousness of Jesus of Nazareth. Hallelujah. Father has put on us the garments of glory. Put on us the garments of glory. That glory is the skin of his son Jesus of Nazareth. Hmm. Hallelujah. पिता ने हमसे कितना अद्भुत प्यार किया है। Father loved us so dearly. So profound is the love of our Father that, that we shall be called the sons and the daughters of the Most High God. Hallelujah. Lord, we bless you. Holy Father, we bless you. Holy Father, we bless you. Another name of the beloved Father is Hashem Yahuwah Ra. Hallelujah. <clears throat> You know, so many Hebrew scholars believe that the very precise and correct pronunciation of word Yehovah or Yahweh is actually Yahuwah, because they all are vowel sounds. Hallelujah. <clears throat> Yahuwah Ra, Hashem Yahuwah Ra. Yahuwah Ra का मतलब होता है the Lord my shepherd. Hmm. Yahuwah हमारा पिता, हमारा गडरिया है, हमारा चौपान है। हालेलुया। हम सब उसकी भेड़ें हैं। <clears throat> हम्म। ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਜੂਹ ਦੀਆਂ ਭੇਡਾਂ ਤੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਲੋਕ। ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਜੂਹ ਦੀਆਂ ਭੇਡਾਂ ਤੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਲੋਕ। ਬਣਾਇਆ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ, ਬਣਾਇਆ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ, ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਅਸੀਂ ਵੀ।
ਬਣਾਇਆ ਓਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਇਓ ਦੇ ਅਸੀਂ ਵੀ। ਐ ਸਭ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਲੋਕੋ, ਤਾਰੀਫ ਕਰੋ ਰੱਬ ਦੀ, ਤਾਰੀਫ ਕਰੋ ਰੱਬ ਦੀ। ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ ਖੁਦਾ ਦੀ ਬੰਦਗੀ। Hallelujah. Hallelujah. Our Father revealed himself with different glorious names. Hallelujah. Yahuwah Ra, Yahuwah Rapha, Yahuwah Mekedish, Yahuwah Siddiqinu, Yahuwah Shalom, Yahuwah Kodesh, Yahuwah Nisi, Yahuwah Zahira. Hallelujah. These all are the characteristics of a father. Hallelujah. When he when he shows up to you, he reveals another side of his personality. You know, when we get up to heaven and we have lived in heaven a billion years, don't assume that after having been in heaven for a billion years, you would have come to know everything about your Creator. This is absolutely impossible. Even if you have lived in heaven a zillion years, you will still continue to ex- continue to keep exploring who He is. No man in any single day, even in the entire eternity, would have come to know God as He is. He is infinite. Perhaps even the word infinite will be too little before the majesty of the Father. We will continue to know Him. He is a great God. Let your heart be filled with how great He is. परमेश्वर कितना महान है, परमेश्वर कितना बड़ा है, ये बात आपकी आत्मा में बैठ जाए। Hallelujah. And you stand in the awe of who God is. You know what devil does? He wears you down. He burdens your soul. He Eclipses your vision so that you cannot see properly. What he does, he removes the awe of God. I was talking about fire. You remember, I'm talking about fire in the in the tabernacle. The key ingredient was fire. Fire was the substance that produced light. And that fire came when Moses laid the animal in the wilderness after having built that beautiful tent for the Lord. As he put the animal, slew the animal, sprinkled the blood, and he lifted up his hand and he began praying, Moses and Aaron. Then came fire from heaven. Fire fell from the heavenly altar. There is an altar in heaven. Fire continually burns on that altar. If you look into Isaiah, the sixth chapter, Isaiah sees the majestic throne room of the Father. He saw the very throne room where Seraphim worship him. And an angel of the Lord flew from heaven in a thong carrying a burning coal. एक जलता हुआ अंगार लेके, यशायाह नबी की किताब छह अध्याय में आप पढ़ें, एक बलता हुआ अंगारा लेके एक फरिश्ता स्वर्ग से उड़ता आया और उसने आके यशायाह के होठों को छू लिया। जैसे उस एंजल ने स्वर्गीय अंगार से, हेवनली फायर से यशायाह को छुआ, Isaiah realized he was a polluted person. Isaiah saw his sinfulness. Even though Isaiah was already a prophet, even though Isaiah was doing great ministry, but the moment fire touched him, <clears throat> it manifested on Isaiah that he was a sinner. <clears throat> Isaiah had another revelation of who he was. You know, we need to have a revelation of who God is, and simultaneously we need to have a revelation who we are, because we tend to walk in our self-righteousness. We tend to walk in a mental frame of mind. We are very righteous, we are very pure, we are very holy, until the fire touches us. Until the burning coal touched the lips of the prophet. The moment the angel touched with the burning coal the lips of the prophet Isaiah, he began to cry. He said, Oh Lord, I am undone, for I am a man with unclean lips, and I dwell in among the sinful men. He realized his iniquity, his sinfulness, even though Isaiah was already an established prophet. The moment fire touched, I told you, fire is zeal.
Zeal, Z E E L, zeal. प्रभु यीशु मसीह क्या कहते हैं? प्रभु यीशु मसीह कहते हैं तेरे घर की जलन ने, जील का मतलब जलन। जब यीशु मसीह हैकल के ओसारे में जाके जो वहाँ पे बिजनेस कर रहे थे, कारोबार कर रहे थे, उनके टेबलों को उलट पुलट किया, जानवरों को निकाल दिया, तब चेलों को स्मरण आया कि नबियों की ज़बूरों में लिखा है, साम्स में लिखा है, that the zeal of your house has consumed me, तेरे घर की जलन ने। ये जलन भाई और बहनों आग है, पवित्र आग। जब ये आग आपको छुएगी तब आपको जलन पैदा होगी, जील आएगी आपके अंदर। मसीहों के अंदर जील नहीं है खुदावंद के लिए। मसीहों के अंदर अपनी सेल्फ राइचियसनेस है, अपनी प्योरिटी और और बहुत ही तरह तरह के घमंड की लेयर्स हैं, प्राइड। भाई और बहनों, <clears throat> परमेश्वर की आग ज़रूरी है। तो ये आग आप ज़मीन पे बना नहीं सकते। आप अपनी क्वायर के द्वारा महंगे महंगे कीबोर्ड खरीद के, गिटार, इंस्ट्रूमेंट, ड्रम सेट लेके, या चर्च के अंदर बहुत बढ़िया बढ़िया कर्टन लगा के, बढ़िया बैकग्राउंड लगा के, बढ़िया you know आप माइक्रोफोन या साउंड सिस्टम लेके खूबसूरती से सजा के आप ये आग पैदा नहीं कर सकते। जो मर्जी कर लीजिए आप, ये आग ज़मीन की नहीं है, ये आग स्वर्गीय है। इस आग का आगमन ज़रूरी है। परमेश्वर के जितने काम हुए सब स्वर्ग की आग से शुरू हुए। जब मोजेस ने टैबरनेकल बना दी खुदावंद के लिए और उसने कुर्बानी दी निर्दोष जानवर की, लहू उंडेला, उसी समय स्वर्ग से आग आई। उसी आग में से मनोरा जलाई गई, सात दीपट जलाए गए, seven seven golden candle stick उसी आग से जलाई गई। फिर प्रभु यहोवा ने कहा लेवी व्यवस्था चौबीस अध्याय में, अब ये आग बुझनी ना चाहिए। उन्होंने उस आग को मेंटेन किया। और आपको मालूम, मैंने आपको बताया, जब इसराइल कुर्बानियां देता था उसी वो वही आग यूज की जाती थी जो स्वर्ग से उतरी। और जब आग जलती थी भाई और बहनों, जूइश हिस्ट्री पढ़े आप, क्योंकि Brazen Alter जो थी जहां पे होम बलियां, मेल बलियां चढ़ाई जाती थी, जानवरों को जला दिया जाता था, वो टैबरनेकल के बाहर रखा गया था। मान लो कि कुर्बानी दी जा रही है, आग जल रही है और ऊपर से तेज बारिश आ गई, कभी वो आग बुझी नहीं। मूसलाधार बारिश में भी नहीं बुझती थी, तेज आंधियां चलने से भी नहीं बुझती थी। स्नोफॉल अगर इजराइल के कुछ इलाके में हो रहा तो तब भी वो आग नहीं बुझती थी, क्योंकि ये स्वर्गीय आग है।
हालेलुया। भाई और बहनों, इस आग को मेंटेन करना है। प्रभु ने कहा सुबह तेल चेंज करना, गोल्डन कैंडल स्टिक का सात शमादानों में सुबह तेल डालना है। प्रभु ने कहा जब उसकी सफाई की जाती थी मनोरा की, पाँच चिरागों की पहले सफाई की जाती थी, लेकिन दो हमेशा जलते रहते थे। उसको क्लीन किया जाता था हर सुबह। फिर उनकी विक्स जो बत्तियाँ हैं वो बदल दी जाती थी ताकि समझ ना पैदा हो जाए अंदर। फिर पाँच को भर के जलाया जाता था। और जो भाई और बहनों उत्तम तेल होता था, जब जैतून को क्रश किया, जो पहली बार क्रश करने से, पहली प्रेसिंग से जैतूनों का तेल निकलता है, सबसे गाढ़ा सर्वोत्तम extra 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 virgin oil. First pressing का ऑयल खुदावंद की टेंपल के लिए अलग किया जाता था। मैंने आपको बताया, सेकंड प्रेसिंग का ऑयल घर के लिए, थर्ड प्रेसिंग का ऑयल कुकिंग के लिए, फोर्थ प्रेसिंग का ऑयल होता था मेडिसिनल पर्पस के लिए। और मैंने कल आपको समझाया, हैकल के लिए परमेश्वर की हजूरी में रोशनी पैदा करने के लिए, घर के लिए अर्थात घर का मुखिया पति हो सकता है, अगर पति नहीं है, सिंगल मॉम है तो माता, ग्रैंड पेरेंट्स, घर के मुखियों के अभिषेक के लिए, ताकि वो अपने परिवार के अंदर दीवट को जलाएँ। आपको मालूम हर एक घर कलीसिया है। आपने देखा होगा कि पास्टर्स ने चर्चेस के अंदर कभी ये नहीं सिखाया कि आपका घर चर्च की छोटी यूनिट है, नहीं सिखाया। उनका फोकस, एम्फेसिस इसी चीज पे रहा, ये चर्च है, यहाँ पे सबने आना है। कोरोना वायरस से पहले क्या पोस्ट डालते थे सैटरडे को पास्टर लोग, कल रविवार है, प्रभु का दिन है, सब चर्च में आ जाइएगा। अभी सब चंप खामोश बैठे हैं। अब भूल गए कि चर्च प्रभु का घर है। अगर आपकी भाई और बहनों बिल्डिंग जो है ना बनाई आपने, मेथोडिस्ट की, सी एन आई की, ब्रदरन की, पेंटेकॉस्टल या किसी और एपिस्कोपिलियन, किसी और डिनोमिनेशन की जो चर्च बिल्डिंग है, अगर ये प्रभु का घर होता तो अब तो आप, आपने प्रभु को होमलेस कर दिया होता, क्योंकि चर्चेस तो बंद है। प्रभु का घर हूं मैं, मैं हूं मिश्कन खुदावंद का, हम जिंदा मिश्कन है खुदावंद के। ये नहीं सिखाया पादरियों ने, क्योंकि वो डेरा है ना, उस डेरे में लोगों को इकट्ठा करना है। यीशु मसीह जब आया, आपको मालूम, यीशु मसीह ने लोगों को पिता दिखाया। यीशु मसीह ने कहा देखो पिता को।
उसने पिता दिखाया। यीशु मसीह पिता के दाहिने हाथ बैठ गया। यीशु मसीह के चेलों ने दुनिया को यीशु मसीह दिखाया। उन्होंने कहा, देखो, यीशु मसीह हमारे अंदर है। यीशु मसीह के चेले प्रभु में सो गए, उसके बाद कलीसिया ईसाई धर्म में बदल गई। फिर यीशु मसीह के नाम वाले पादरी, प्रचारक, अपोसल, पापा क्या दिखाने लगे लोगों को? वो लोगों को दिखाने लगे, ये हमारा चर्च है, इधर आओ, पाँच रविवार आओ, सात रविवार आओ। उन्होंने पिता नहीं दिखाया, ना उन्होंने यीशु मसीह दिखाया, क्योंकि उनके पास दिखाने के लिए पिता नहीं है, दिखाने के लिए यीशु मसीह नहीं है। वो चर्च की ओर इशारा कर सकते हैं, बिल्डिंग की ओर। वचन में लिखा है, प्रेरितों के काम सात अध्याय का 56 वर्स पढ़ लीजिए। वहां लिखा, सुलेमान ने यहोवा के लिए भव्य हैकल बनाई, तो भी महाप्रतापी परमेश्वर ईंटों गारों के मा इंसान के हाथों से बनाई गई बिल्डिंग में नहीं रहता है। भाई और बहनों, हम मिशकन हैं। हर एक फैमिली, घर चर्च है। ये सिखाना चाहिए था, नहीं सिखाया उन्होंने। हर एक घर में एक याजक है, एक याजिका है। बच्चे मिलके यहोवा की हमद करते हैं, स्तुति करते हैं। हालेलुया। अब अगर घरों से यहोवा के लिए आराधना नहीं उठ रही, अब अगर घरों से परस्तिश नहीं उठ रही, अब अगर घरों से स्तुति गान नहीं हो रहा, तो इसका मतलब यहोवा के सिंहासन के सन्मुख सच्ची आराधना स्तुति नहीं जा रही है, क्योंकि चर्चेस तो बंद हैं और पास्टर लोग खोलना भी नहीं चाहते, क्योंकि लोग कम आते हैं ना। कोई मेरे को बता रहा था, क्या करें ब्रदर, लोग कम आ सकते हैं तो खोल नहीं सकते। <laughs> हालेलुया। जैतून का तेल, दूसरा जो प्रेसिंग का जैतून का तेल, वो घर के लिए होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है फैमिली, घर, यहोवा की नज़र में। आपका घर, घर में एक जगवेदी चाहिए जहां कुर्बानी हो। आपके घर में एक मनोरा चाहिए जिसमें सात चिराग जलते हो। आपके घर में एक ऑल्टर ऑफ इंसेंस चाहिए जहां पे यहोवा के आगे धूप जलाई जाती हो। आपके घर में एक टेबल ऑफ श्यू ब्रेड चाहिए जहां पे परमेश्वर की हजूरी की रोटी मन्ना रखा जाए, कलाम उतरता हो आपके घर में। और आपके घर में आर्क ऑफ द कवनेंट चाहिए, यहोवा के ऐद का संदूक चाहिए। भाई और बहनों, अल्टीमेटली ये फैमिली है, घर है सच्ची कलीसिया की यूनिट। बिल्डिंगें केवल मिलने की जगह है। ग्रीक वर्ड है सुनेगागो, जो सिनेगॉग कहा जाता था ना जूइश लोगों को, वही ग्रीक वर्ड पॉल यूज करता है, सुनेगागो, मीटिंग प्लेस, इकट्ठे होने की जगह।
प्रेरितों के काम सात अध्याय का 56 वर्स है वो। सुनीता गुरिया जी, हालेलुया। और मैंने बताया आपको थर्ड, जो तीसरी प्रेसिंग का तेल है, जो तीसरी बार जैतून क्रश किए जाते हैं, वो तेल कुकिंग के लिए होता है। और ये कुकिंग मालूम क्या है? ये कुकिंग है, कलाम में लिखा है, study to show thyself approved unto God, a workman who needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. परमेश्वर के कलाम को बिल्कुल सही सही लोगों को परोस खाने की तरह। ये कुकिंग है टीचिंग, परमेश्वर के कलाम को सिखाना, परमेश्वर के बैलेंस्ड है कलाम को प्रॉपरली लोगों को फीड करना, ये टीचिंग की मिनिस्ट्री है। और फोर्थ है मेडिसिनल पर्पस, चौथा जो <clears throat> प्रेसिंग है वो है चंगाई के लिए, हीलिंग मिनिस्ट्री के लिए। हालेलुया, थैंक यू जीसस। तो भाई और बहनों, जैतून को क्रश करके ऑयल, ऑयल से रोशनी, आग, उसी में है जील। आपके अंदर आग चाहिए। शैतान आग चोरी करता है। यीशु मसीह कहते हैं मुझे तुझसे एक शिकायत है, तूने अपना पहला प्यार खो दिया है। आपका पहला प्यार आग है यहोवा के लिए। वो आग जो पहले दिन उतरी जब आपने नया जन्म पाया, उस आग को कंटिन्यू करना है। उस आग में डेली आप प्रार्थना करेंगे, यहोवा नया तेल डालता जाएगा। उस आग में नया तेल उतरेगा। हालेलुया। नई हजूरी उस आग को भरती जाएगी। Hallelujah, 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 hallelujah. खुदावंद कहता है मुझे तुझसे शिकायत है। क्या शिकायत है? कि तूने अपना पहला प्यार त्याग दिया। ऐ मेरे महबूब बंदे सुन मेरी। खुदावंद ऐसे कहता है, ऐ मेरे महबूब बंदे सुन मेरी, तुझसे यज़दा को शिकायत है यही, तूने क्यों पहली मोहब्बत छोड़ दी, तूने क्यों शैतान से की दोस्ती, ऐ मेरे महबूब बंदे, सुन मेरी, सुन मेरी। खुदावंद गा रहा है, वो क्या कह रहा है? तू न कर तौबा करेगा ऐ बशर, तू न कर तौबा करेगा ऐ बशर, तारीकियों में होगी तेरी राह गुजर, ठोकरे खाता फिरेगा उम्र भर, फिर हंसेगी तुझ पे तेरी बेबसी, ऐ मेरे महबूब बंदे सुन मेरी। खुदावंद से कहें, Lord, fill my soul with fire from heaven. Fill my hi- fill my heart with your light. Fill my soul with fire. Avinu Malachinu, fill my soul with fresh fire. Avinu Malachinu, fill my heart with your light. Fill my soul with fire from your altar. Avinu Malachinu, fill my soul with fire from your altar. Avinu Malachinu, fill my heart with your light. Fill my soul with fresh fire from your altar. Fill my heart with your divine light. Avinu Malachinu, fill my soul with your fresh fire. Avinu Malachinu, fill my soul with your fresh fire. Avinu Malachinu, fill my soul with your fresh fire. Avinu Malachinu, I need fresh fire. Avinu Malachinu, inundate me with fresh fire. Avinu Malachinu, fill me with fresh fire. Fire and the Holy Ghost. I pray for the fire and the Holy Ghost. I pray for the fire and the Holy Ghost. Avinu Malachinu, fire and the Holy Ghost. Avinu Malachinu, I pray for fresh light to flood my heart. Hallelujah. Avun Dwashmayo. Let fresh light, fresh light flood my heart. Let fresh light flood my heart. Avinu Malachinu, flood my soul with your fire. Flood my soul with your fire. Precious fire. Father, Holy Father, Let your word dwell in my heart richly. मेरे संग संग कहें कहें Holy Father, let your word dwell in my heart richly. Hallelujah. Avinu Malchinu, let your word dwell in my heart richly. Let your word dwell in my heart richly. Let your word go deeper inside me and abide there richly, richly, Lord. Let my heart be flooded with songs, with spiritual songs, with hymns, and with adoration. Hmm. Fill my mouth with praise. Let my mouth be continually praising you. Avinu, Malachinu, make me a symphony. A symphony. Make me an orchestra. The entire orchestra where several hundred violins are playing, several hundred trumpets are playing, several hundred saxophones are playing, several hundred uh, organs are playing, several hundred, Lord, pianos are playing, several hundred drums are beating, several hundred synthesizers are playing, several hundred flutes are playing, several hundreds and hundreds of instruments are playing. Make me that symphony that I continually sing, that I continually praise, that I continually worship. Lord, that मुझे जोर ना लगाना पड़े आराधना में, अपना जोर ना लगाना पड़े, वर्शिप करने में अपना शरीर का जोर ना लगाना पड़े खुदावंद, तेरे रूह के जोर से। That it is effortless. खुदावंद उपवास रखना, आराधना करना, परस्तिश करना एफर्टलेस काम हो खुदावंद। तेरे रूह, तेरा रूह मुझे ग्लाइड कराए खुदावंद। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Worship, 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 worship. Worship, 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 King of Kings, King of Kings. Worship, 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 Lord of Glory, Prince of Peace. Worship, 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 Yahuwah. Worship, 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 Yahuwah. Worship, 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 Hashem Yahuwah. Worship, worship my soul, worship my heart, worship my whole being, blessed Avinu Malachinu. Worship my entire being, God of Israel. Worship my whole being, God of my patriarch Abraham, my father Isaac, and my father Jacob, and the 12 tribes of Israel. Worship, worship, worship.
Worship my soul, worship my heart, worship my flesh, worship my soul, worship my heart, worship my flesh, worship my soul, worship my heart, worship my flesh, worship my soul, worship my heart, worship my flesh, worship my soul, worship my heart, worship my flesh, worship my soul, worship my heart, worship my flesh, worship my soul, worship my heart, worship my flesh, worship my soul, worship my heart, worship my flesh, worship Yah, King of glory, worship Yahuwah Elohim El Shaddai, worship Hashem Yahuwah Elohim El Shaddai, worship my heart, my soul, even the tissues, cells and the ligaments, all my genome and DNA. Worship the Lord, worship Hashem Yahuwah, worship Hashem Yahuwah, worship Hashem Yahuwah Rapha, worship Hashem Yahuwah Jireh, worship Hashem Yahuwah Yahuwah Siddiqinu, worship Hashem Yahuwah Ra, worship Hashem Yahuwah Mekadesh, worship Hashem Yahuwah El Elohe Yisrael, worship worship Hashem Yahuwah Elohim, worship Hashem Yahuwah Elohim, worship Hashem Yahuwah Elohim, worship Hashem Yahuwah El Elyon, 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 worship Yahusha HaMashiach, the King of Glory, worship my redeeming King, Jesus of Nazareth, worship Yahusha HaMashiach, the redeeming King, the King of Glory, worship Yahusha HaMashiach. Oh my soul, my heart, my whole being, worship Him, worship Him. I worship you, I worship you, God of Israel. I worship you, God of Israel. I worship you, God who who is enthroned on the cherubim, God who is enthroned on the cherubim. I worship you, God who resides on the mercy seat right over the blood, for your glory resides. I worship you. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. Kadush, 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 Kadush. Hashem Yahuwah Sabayo, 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 Hashem Yahuwah Sabayo, Hashem Yahuwah Sabayo, Kadush, Kadush, Kadush.
El Elyon, Kadosh, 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 El Elyon, Kadosh, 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 Yahushua Mashiach, you're holy, you're holy, you're holy, holy Lord. Holy, you're holy, you're holy, holy Lord. Make me holy, my King, make me holy, my King, make me holy, my King, make me holy, my King. Fill my soul with your joy, fill my soul with your glory, fill my soul with your shalom, and fill me with your presence, O King. Hashem Yahuwah Sabayo, I worship your name. Ruach HaKadosh, I bless your glorious name. Ruach HaKadosh, I bless your holy name. Hallelujah, hallelujah. गाइए मेरे साथ। <clears throat> बहरो बर को तूने बनाया यसु, धरती को फूलों से सजाया, और नीले आकाश को, और नीले आकाश को प्रभु यीशु जी तेरी जय जय हो। प्रभु यीशु जी तेरी जय जय हो। Hallelujah, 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 hallelujah. सूरज चांद सितारे देखूं, नीले दरियाओं को देखूं। सूरज चांद सितारे देखूं, नीले दरियाओं को देखूं। ऊंचे ऊंचे पर्वत को, ऊंचे ऊंचे पर्वत को, प्रभु यीशु जी तेरी जय जय हो। प्रभु यीशु जी तेरी जय जय हो। यहोवा पिता जी तेरी जय जय हो। Hallelujah, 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 hallelujah. तेरी बरकत हम पर हो, तेरी बरकत मुझ पर हो, प्यारे यसू तेरी जय जय हो, हो प्यारे यसू तेरी जय जय हो। जग को तूने प्यार दिखाया, प्यार की खातिर खून बहाया। जग को तूने प्यार दिखाया, प्यार की खातिर खून बहाया। जीवन देता तू सबको, जीवन देता तू सबको, प्यारे यसू तेरी जय जय हो, हो प्यारे यसू तेरी जय जय हो। प्यारे खुदावंद तेरी जय जय हो। प्रभुओं के प्रभु तेरी जय जय हो। राजाओं के राजा तेरी जय जय हो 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 हालेलुया। राजाओं के राजा यीशु मसीह, हम तेरा धन्यवाद करते हैं, तेरा गुणानुवाद करते हैं, हम तेरे नाम को ऊंचा करते हैं राजाओं के राजा। हम तेरे नाम की हमद करते हैं, हम तेरे नाम की मदा सराई करते हैं राजाओं के राजा। हम तेरे नाम को ऊंचा उठाते हैं राजाओं के राजा। हालेलुया। तेरा धन्यवाद करते हैं, तेरी स्तुति करते हैं। हालेलुया। आप में, आपके घर में अगर कोई बीमार है तो आप मैसेज कीजिए अभी। कोई भी फीवर में या ये जो कुछ चल रहा है अभी इसकी चपेट में कोई आया है तो प्रार्थना प्रार्थना करेंगे हम सुबह। अपना मैसेज भेजें, अभी हम मिलके प्रार्थना करते हैं। हालेलुया। खुदावंद हम प्रार्थना करते हैं जैनी रॉथमन के लिए। उसका पति यूएस में खुदावंद उसे कोरोना वायरस है, उनके रिश्तेदारों को कोविड नाइन्टीन है। खुदावंद हम उनके लिए दुआ मांगते हैं सुबह। जैनी रॉथमन के घराने के ऊपर आपके लहू को छिड़कते हैं, अपने खून के द्वारा उन्हें चंगा करें। खुदावंद इस वायरस को झिड़कते हैं यीशु मसीह के जलाली नाम में। खुदावंद हम प्रार्थना करते हैं सुनीता गुरिया के हस्बैंड सिक है, तेरा हाथ उसके ऊपर हो खुदावंद, तेरे लहू की कुदरत को हम छिड़कते हैं खुदावंद, खून की कुदरत को। खुदावंद इन लोगों में से जो ऑनलाइन है, अगर कोई बीमार है इनके घर में खुदावंद, फीवर है या ऐसे सिम्टम है खुदावंद, हम आपका खून छिड़कते हैं। चंगा करने वाले, छुटकारा देने वाले, जीवन देने वाले यीशु मसीह आपका लहू छिड़क देते हैं खुदावंद। हालेलुया। खुदावंद मैं प्रार्थना करता हूँ आपकी बेटी सुनीता कौर के लिए, सब मिलके दुआ मांगे। खुदावंद, हम सुनीता कौर को आपके अनुग्रह के सिंहासन के आगे लाते इसी समय। खुदावंद यीशु मसीह, आपके खून और पानी की बारिश जहाँ हुई खुदावंद, आपकी रिवन साइड, आपकी रिवन साइड के पास लेके आता हूँ सुनीता कौर को। आपकी साइड से बहने वाला खून और पानी सुनीता कौर को धो दे इसी समय। वो कोड़े मेरी शिफा बन गए, वो कांटे मेरी बका बन गए, आ गया वो करीब, सांस से भी करीब। खुदावंद, सुनीता कौर को तेरे कोड़ों की मार के साथ मैं बाँध देता हूँ, तेरी पीठ पे खड़े कोड़ों से बांधता हूँ। और खुदावंद, अंधकार को मैं खुदावंद तेरे दिए अधिकार से यीशु मसीह तेरी दी सामर्थ से बांधता हूँ। खुदावंद, अपनी बेटी की कैप्टिविटी मोड़ ला, जैसे तू अयूब की कैप्टिविटी लौटा लाया पवित्र आत्मा की कुदरत के द्वारा। खुदावंद, मैं डायना क्रिस्टी के फादर इन लॉ को आपके आगे उठाता हूँ। डायना क्रिस्टी के फादर इन लॉ को छू और चंगा कर, जिसका एक्सीडेंट हुआ है। खुदावंद, तेरे खून के साए के नीचे तेरी बेटी डायना क्रिस्टी के फादर इन लॉ को आज की सुबह मैं प्लेस करता हूँ। और खुदावंद, मैं मिरेकल को बोलता हूँ यीशु मसीह के जलाली नाम में। I speak a miracle in the name of Jesus. खुदावंद, मैं हरजिंदर पाल की पत्नी को आपके खून में छिपाता हूँ। हरजिंदर पाल की पत्नी की माइग्रेन यीशु मसीह के नाम में चली जाए। खुदावंद, ये माइग्रेन डेमोनिक है, इसे यीशु के खून में झिड़क देता हूँ और वो चंगी हो जाए। खुदावंद, खुदावंद, मैं प्रार्थना करता हूँ देविंदर कुलर के लिए, आपकी बेटी के लिए, इनके पति के लिए मैं संपूर्ण चंगाई को खोलता हूँ। खुदावंद, इनके घराने के ऊपर आपकी आशीष को खोलता हूँ, आपकी वाचा की बरकतों को। खुदावंद, हालेलुया, जिसका वायदा आपने हमारे बाप इब्राहिम, इसहाक और याकूब से किया है। खुदावंद, हम हमारे बाप इब्राहिम में हैं, हमारे बाप इसहाक में, हमारे बाप याकूब में, इज़राइल के बारह गोत्रों में, हमारे बाप दाऊद में है, नबियों के अंदर है खुदावंद, पैट्रियार्क्स के अंदर है। इसलिए खुदावंद, वो बरकतें हमारी हैं खुदावंद यीशु मसीह के नाम में। वो बरकतों को देवेंद्र कुलार के ख़ानदान पे मैं खोलता हूँ। खुदावंद, रवि प्रकाश गुप्ता को आपके खून में छिपाता हूँ, इनकी बीवी बच्चों को खुदावंद, इनके ख़ानदान के लोग जो आपको नहीं जानते उनको आपके आगे लाता हूँ। मैं निजात का आत्मा उनके ऊपर खोलता हूँ, मैं इंटरसीड करता हूँ। रवि प्रकाश गुप्ता का घराना यीशु मसीह तेरी ज्योति को देखे और तेरे चरणों में आए। खुदावंद, ऐसा काम कीजिए खुदावंद। खुदावंद हम प्रार्थना करते हैं मोनिका सब्बरवाल के लिए, उसके बेटे के लिए जिस जो ऑटिज्म का शिकार है, तेरा रूह उसके बेटे को छुए, मोनिका सब्बरवाल के ख़ानदान में तेरे लहू की कुदरत काम करे। खुदावंद मैं भाई महेश के लिए प्रार्थना करता हूँ, महेश के घर में काम करने वाली गंदी बदरुओं को बांधता हूँ, झिड़कता हूँ। महेश के दिल में तेरा वचन आए, महेश के दिल में तेरा नाम गूंजे, महेश तेरे चरणों में आ जाए। खुदावंद तेरा खून छिड़कता हूँ महेश के ख़ानदान पे। प्रभु मैं सिल्वा राज को, सिल्वा राज को जो एनसीईआरटी में काम करते हैं, उनके घराने को आपके लहू में छिपाता हूँ, आपके आगे लेके आता हूँ। रमन खान भाई के लिए, उनकी पत्नी रीना खान के लिए, उनकी माता, उनकी बेटियों को आपके खून में छिपाता हूँ। खुदावंद ललित मेहरा को आपके खून में छिपाता हूँ, उनकी वाइफ को, बेटियों, बेटे और बेटी को आपके खून में छिपाता हूँ, उनके इन लॉज को, पेरेंट्स को। खुदावंद आपका वचन इस भाई के ख़ानदान में फैले, आपकी ज्योति फैले। खुदावंद कोमल को, साइमन को, पास्टर इमैनुअल को, के घरानों को आपके सामने लाता हूँ, आपकी आशीष इनके जीवनों पे खोलता हूँ। खुदावंद आपके लहू की बरकत को खोलता हूँ। खुदावंद साबी सुरजीत के पेरेंट्स को आपके आगे लाता हूँ, आपकी आशीष हो खुदावंद, आपकी आशीष, आपकी कृपा, आपका अनुग्रह हो खुदावंद। हालेलुया। आपका धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। खुदावंद मैं भाई इमैनुअल सहोता, सहोता फैमिली को आपके आगे लाता हूँ। एंड इमैनुअल सहोता की स्किन एलर्जी यीशु मसीह के नाम में खत्म हो। इमैनुअल सहोता के ब्लड में तेरा ब्लड काम करे यीशु मसीह, तेरा ही खून इमैनुअल सहोता के खून में काम करे। पूरी सहोता फैमिली को आपके खून में छिपाता हूँ खुदावंद। हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद मैं साहिल को जो पाकिस्तान से, उनके घराने को आपके खून में छिपा देता हूँ। खुदावंद मैं हरपाल सिंह बाजवा के लिए सुबह दुआ मांगता हूँ, सब मिलके दुआ करते हैं, उसके लिए रास्ता खुल जाए, चेकोस्लोवेकिया का मार्ग खुल जाए। खुदावंद आपके लहू के द्वारा खुल जाए ये रास्ता। खुदावंद, खुदावंद सोनिया नार के ऊपर आपका लहू छिड़कता हूँ, उसके ख़ानदान पे आपका लहू छिड़कता हूँ। खुदावंद मीनू सूद को आपके खून में छुपाता हूँ, मीनू सूद के हस्बैंड को आपके खून में छिपाता हूँ। खुदावंद मैं उनके दिल, खुदावंद उनके दिल के दुख को दूर कर, इनकी ज़िंदगी से गम दूर कर, इनकी ज़िंदगी में उजाला और खुशी दे अपने लहू के वसीला से। खुदावंद अपने दास विनोद क्रिश्चियन को जो कनाडा से हैं और उनकी पत्नी विनोदनी क्रिश्चियन को अपने लहू में छिपा। खुदावंद पवित्र आत्मा के ज़ोर से भर, हम अपने ज़ोर से नहीं खुदावंद, हमारा शारीरिक ज़ोर तो ख़त्म हो रहा है, हमारा ये टेंट खुदावंद वीक पड़ता जाता है with with the passing day. खुदावंद हम तेरे ज़ोर से जीना चाहते हैं। खुदावंद विनोद क्रिश्चियन, विनोदनी क्रिश्चियन को अपने रूह के ज़ोर से भर, अपनी आशीष का हाथ इनके जीवन के ऊपर रख और खुदावंद इन्हें बरकत दे, फलवंत कर खुदावंद। हालेलुया। तनुजा सेठ को आपके आगे लाता हूँ, के ख़ानदान के लिए दुआ करता हूँ, आपका खून तनुजा सेठ के ख़ानदान पे छिड़कता हूँ। खुदावंद इनके परिवार में तेरी रूह का जोर हो, तेरी आत्मा, तेरा आत्मा काम करे इनके घराने में, ख़ानदान में। खुदावंद मैं विनीता चोपड़ा को, इनके हस्बैंड को, घराने को, ये ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, आपकी सेवा भी करते हैं, आपकी आशीष हो खुदावंद। खुदावंद आपकी रोशनी इनके अंदर चमके, ये पवित्र आत्मा की आग से भरे। प्रभु ये आग का पथ ढूंढे, अग्नि पथ। खुदावंद थियोलॉजी पथ नहीं है, हर्मेन्यूटिक्स अपोलोजेटिक्स मार्ग नहीं है, आग है मार्ग। अग्नि के पथ से ही तेरी सेवा की जा सकती है। जैसा तू चाहे, जैसा तू प्रकट करे खुदावंद, वो सेवा इनसे लेना प्रभु यीशु नासरी। तेरा लहू मैं इनके ऊपर छिड़क देता हूँ खुदावंद यीशु नासरी। मैं सुनीता गुरिया कंसवर को भी तेरे लहू में छिपाता हूँ, उसके घर में चंगाई का रूह, चंगाई की आत्मा का वास हो खुदावंद। हालेलुया। आपका धन्यवाद हो खुदावंद। हमनदीप कौर को, आपकी बेटी को अपने लहू में छिपाएं, अपने खून के साए के नीचे रखें खुदावंद उसे। हालेलुया। खुदावंद गुरदीप सिंह को, उसके ख़ानदान को आपके खून में छिपा देता हूँ, अपनी आशीष इसके जीवन पे खोलें खुदावंद। प्रभु और बहुत से लोगों ने हमें ज्वाइन किया था जो अभी नहीं है ऑनलाइन, उन सबको भी खुदावंद आपके लहू में छिपाता हूँ, आपके खून के साए के नीचे लाता हूँ। खुदावंद हम मिलके सब इसराइल को बरकत देते हैं, बनी इसराइल के शलोम के लिए, यरूशलेम के शलोम के लिए प्रार्थना करते हैं। इसराइल में आपकी आत्मा का वास हो प्रभु। जैसे आपने उन टहनियों को काटा और जंगली जैतूनों को बीच में रोपा, अब खुदावंद नेचुरल ब्रांचेस को भी रोप दीजिए जो काटी गई हैं। खुदावंद जैसे सॉल की आंखों से ब्लाइंडर गिरे और वो पौलुस बना, वैसे बहुत सारे जूइश लोगों की आंखों से ब्लाइंडर गिर जाएं और वो खुदावंद आपको पहचाने, वो आपके ज़ख्म देखें, उन्होंने आपको ज़ख्म दिए खुदावंद, वो आपको जान ले, पहचान ले। इसराइल की मुक्ति के लिए प्रार्थना करते हैं, इसराइली कबीले आलिया करें, वापस लौटें खुदावंद इज़राइल। हम ये प्रार्थना करते हैं क्योंकि आपने कहा मैं उकाब के पंखों पे उड़ा के उन्हें लेके आऊँगा। मैंने अपने क्रोध में उन्हें तितर बितर किया है, मैं अपनी करुणा से उन्हें वापस इकट्ठा करूँगा। प्रभु आपके कलाम में लिखा है इज़राइल का घराना बचाया जाएगा। प्रभु जकरिया नबी ने लिखा है कि एक सोता फूट निकलेगा दाऊद के घराने के लिए।
खुदावंद वो आपके अजीज़ लोग हैं, आपने पुरखे उन्हें दिए हैं। रोमियो की पत्री नौ अध्याय में प्रेरित पौलुस कहता है पुरखे उनके हैं, वाचाएँ भी उनकी हैं। पृथ्वी की किसी कौम से आपने वाचा नहीं बांधी। ज़मीन पे कोई ऐसा देश, कोई ऐसी सिविलाइजेशन, कोई ऐसा मुल्क नहीं है, राष्ट्र नहीं है जिनके संग आपकी वाचा हो। केवल इज़राइल से आपने वाचा बांधी। आपने अपने प्रॉमिसेस केवल इज़राइल को दिए, किसी और कौम को नहीं दिए। आपने नबी उनको ही दिए हैं, नबी उनमें आए हैं खुदावंद, प्रेरित भी उनमें आए हैं, सीयर्स उनमें भेजे गए हैं खुदावंद जी। आपने लेपालक पुत्र होने का, आपने ज़मीन की किसी कौम को अपना बेटा नहीं बनाया, अडॉप्ट नहीं किया, अडॉप्शन अडॉप्शन का रूह नहीं भेजा, केवल इज़राइल को प्रभु जी आपने अडॉप्ट किया। सनशिप की स्पिरिट आपने इज़राइल के ऊपर उंडेली। खुदावंद ग्लोरी भी आपने इज़राइल को दी है, ग्लोरी आपने इज़राइल को दी है, कलाम तो आपने इज़राइल को ही दिया है, सच्चा और जिंदा। दुनिया में किसी के पास सच्चा जिंदा कलाम नहीं, किसी देश, किसी मुल्क, किसी संस्कृति के पास नहीं है खुदावंद। आपका सच्चा कलाम बनी इसराइल के पास आया, आपके ओरेकल बनी इसराइल के पास आए खुदावंद। खुदावंद आपने वर्शिप का भेद नहीं दिया है। दुनिया की किसी कौम को नहीं मालूम यहोवा की वर्शिप कैसे करनी है। यीशु ने कहा सामरी स्त्री से, तुम उसकी वर्शिप करते हो जिसे तुम नहीं जानते। खुदावंद टैबरनेकल, खैमा, तंबू, हैकल, दाऊद का तंबू, ये सब कुछ तो इसराइल को दिया गया है। आराधना कैसे करनी, आराधना की विधि, वर्शिप, टैबरनेकल, टैबरनेकल के फर्नीचर, सब भेद, ज्ञान और खुदावंद प्रकाश, मुकाशफा, रेवलेशन, विजडम, नॉलेज, ये सब आपने इज़राइल को ही दी खुदावंद। ग्लोरी भी इज़राइल को दी खुदावंद। हालेलुया। इज़राइल आपका पहलोठा है। आपने कहा देख मैंने अपने पहलोठे को मिस्र से बुलाया है, और यीशु मसीह भी आपका पहलोठा है खुदावंद। खुदावंद हम इज़राइल को ब्लेस करते हैं, आईडीएफ इजरायली डिफेंस फोर्सेस के लिए प्रार्थना करते हैं। खुदावंद उनके शत्रु चारों ओर हैं, हमास, अलकायदा और मुस्लिम ब्रदरहुड और खुदावंद शिया सुन्नी जिहाद। ये चांट करते हैं हर दिन, अपने छोटे छोटे बच्चों को सिखाते हैं यहूदियों को मारो, यहूदियों को मारने से जन्नत मिलेगी। खुदावंद कितनी एनिमोसिटी है, छोटा सा देश खुदावंद लगभग 24-25 मुस्लिम दुश्मन देशों के बीच में बीच में बसा हुआ है और वो उन पे मिसाइल फेंकते हैं, अटैक करते हैं प्रतिदिन। फिर भी खुदावंद इज़राइल का कोई बाल बांका नहीं कर सकता, क्योंकि इज़राइल आपकी आंखों की पुतली है। इजरायली एयरफोर्स को बुद्धि दें, ज्ञान दें, इसराइली डिफेंस फोर्सेस को बुद्धि दे, ज्ञान दे, इसराइली मिलिट्री को, इसराइली इंटेलिजेंस सर्विसेज को, इसराइली नेवी को खुदावंद आपके दूत लड़ते हैं इसराइल की ओर से। गोग मगोग की लड़ाई होने वाली है और खुदावंद हम जानते हैं रूस, टर्की, ईरान मिलके हमला करेंगे। रूस, टर्की, ईरान, और उसके संग होगा इथियोपिया, उसके संग होगा सूडान, उसके संग खुदावंद और कई देश ज्वाइन करेंगे, सीरिया, लेबनान, ये सब मिलके आएँगे इसराइल के खिलाफ। लेकिन यहोवा इज़राइल का परमेश्वर स्वर्ग से लड़ेगा और इन फौजों का बैंड बजा देगा, ये नेस्ता नाबूद हो जाएँगे, क्योंकि इज़राइल आपकी आंख की पुतली है खुदावंद। हम इज़राइल के, हमारी खुदावंद मिरास इज़राइल के संग इंटरट्वाइंड है। खुदावंद हम इज़राइल के संग मिक्स हो चुके हैं, उसी जैतून का हिस्सा हम हैं जो इज़राइल है। इज़राइल में हमें ग्राफ्ट किया गया, हम आपका धन्यवाद देते हैं। इसलिए हम अपने, वो हमारे बड़े भाई, हमारे आप न, मलाकी नबी ने कहा कि जब एलिया का रूह आएगा, एलिया आएगा, वो बेटों का, पुत्रों का दिल पिता की ओर करेगा और पिता का पुत्र की ओर। ये हमारे पिता हैं, हम इनके पुत्र हैं शारीरिक भाव से। सो हम इज़राइल को ब्लेस करते हैं, इज़राइल को ब्लेस करते हैं, यरूशलेम के सुकून के लिए दुआ मांगते हैं, आपकी बरकत बनी इसराइल के लिए खोलते हैं। खुदावंद हम पृथ्वी के देशों को आपके आगे लाते हैं। खुदावंद हम प्रार्थना करते हैं आपके आगे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के लिए, कमिंग इलेक्शन के लिए, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के लिए, वाइस प्रेसिडेंट पेंस के लिए, इन्हें आपके लहू में छिपाते हैं। अमेरिका में अनार्की है, looting, rioting, Antifa, Black Lives Matter, all kind of witchcraft, sorcery, दंगे, गंदगी खुदावंद अमेरिका में बढ़ती जा रही है। Homosexual, lesbian, gay, L G B T Q, paedophilia, paedophilia, बच्चों के संग गंदे काम करने की रूह, ये खुदावंद अमेरिका, कनाडा, यूरोप, इंग्लैंड, इन सब देशों में फैल रही हैं गंदी आत्माएँ। Even in Australia and New Zealand legislation बन रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनलाइज किया जा रहा पाप को। इंसान पाप को कानूनी रीति से मान्यता दे रहा है। अगर दुनिया की सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, दुनिया के जजेस, दुनिया की न्याय प्रणाली पाप को लीगलाइज करती है, इसका मतलब ये नहीं कि पाप परमेश्वर की नज़र में पाप नहीं है। परमेश्वर आज भी कहता है, the soul that sinneth shall surely die. यहोवा परमेश्वर आज भी यही कहता है, the wages of sin is death. पाप की मजदूरी मौत मिलेगी। खुदावंद हम देशों को आपके आगे उठाते हैं। ये जफेत की बीज हैं खुदावंद, गोरे देश सो कॉल्ड, कितने परवर्ट हैं खुदावंद। मैक्सिको से लेके United States of America, Canada, Latin American countries को, यूरोप को खुदावंद, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, पैसिफिक को खुदावंद, साउथ अफ्रीका, अफ्रीकन नेशंस को आपके आगे लाते हैं। खुदावंद इंसान कितना परवर्ट हो रहा है, गंदगी, बदकारी, हरामकारी कितनी बढ़ती जा रही है। खुदावंद अपने लोगों को खड़ा कर वो चमकें ज्योति की तरह। आपके लोगों का ज्योति में चमकता पवित्र जीवन, कॉन्सिक्रेटेड लाइफ देख के खुदावंद ये दुष्ट लोग आपके चरणों में आए। हम इन राष्ट्रों को, कौमों को आपके लहू के साये के नीचे लाते हैं। खास करके हम दुआ मांगते हैं इस्लामिक नेशंस के लिए, जहाँ खुदावंद जहाद ब्रीड होता है, जो खुदावंद बनी इसराइल के विरुद्ध में है, इसराइल को नेस्ता नबूद करना चाहते हैं, उनकी आँखें खोलिए, जिहादियों की आँखें खोलिए खुदावंद, वो यीशु मसीह को पहचाने, यीशु मसीह के चरणों में आए, प्रभु यीशु मसीह ने दर्शन दीजिए खुदावंद, इनसे बातें कीजिए और खुदावंद इनके घमंड को तोड़िए खुदावंद। हालेलुया। खुदावंद मैं प्रार्थना करता हूँ खुदा खुदावंद ये hyper socialism, this is very dangerous, this is ravaging the nations. Venezuela is decimated because of socialism. They loot people. Lord, we do not want socialism. Even new socialism and Marxism that is mingling with Islam. खुदावंद, पॉलिटिक्स और साइंस और witchcraft, after they are merging together. Politics, science, witchcraft, media, journalism, everything is merging together to deceive mankind. बहुत बड़ी डिसेप्शन पृथ्वी पे आ रही है। कलाम में लिखा great falling away, great apostasy आ रही है पृथ्वी के ऊपर। तो खुदावंद जी हम प्रार्थना करते हैं, कलीसिया में जागृति भेजिए। कलीसिया को मालूम नहीं पृथ्वी पे क्या आ रहा है। चर्चेस के अंदर टीच नहीं किया अगुवों ने कि हम किस दौर से गुजर रहे हैं। खुदावंद अपना हाथ बढ़ाइए, हमारे देश भारत पे हाथ बढ़ाइए। खुदावंद बहुत सी बिजार चीज़ें घट रही हैं भारत में। खुदावंद मैं दुआ माँगता हूँ, हमारे देश में करोड़ों लोग हैं जिनके पास जॉब नहीं है। खुदावंद करोड़ों लोग हैं जिनके घर में खाने के लिए भोजन नहीं है। खुदावंद करोड़ों लोग हैं जिनके काम चले गए, जिनकी शॉप्स, बिजनेस, छोटे छोटे लोग खुदावंद बंद हो गए। लोगों के घरों में काम करने वाली औरतों की मैंने गवाही सुनी, लोग उन्हें अपने घर नहीं आने देते कि कहीं उन्हें कोविड नाइन्टीन ना हो। मजदूर लोगों से काम नहीं करवा रहे कहीं उन्हें कोविड नाइन्टीन ना हो। उन लोगों को खुदावंद लिफाफे उठाने पड़ रहे हैं गंदी जगहों में जाके। खुदावंद पॉलिटिकल लीडर्स कितने करप्ट हैं हमारे देश में, कितना भ्रष्ट है पॉलिटिकल सिस्टम। रिलीजन पॉलिटिक्स को ब्लेंड करके लोगों को कैसे मूर्ख बना रहे हैं। खुदावंद इन्हें छू, खुदावंद इनके ऊपर अपना हाथ बढ़ा, खुदावंद इनके गंदे मंसूबों को का, खुदावंद हमारे देश में इनके गंदे इरादों को खुदावंद तू सफल मत होने देना। खुदावंद इनके बीच में बाल भेज, कंफ्यूजन भेज।
इनके ये फ्रस्ट्रेट हो जाएँ, अपने बीच में ही फ्रस्ट्रेट हो जाएँ खुदावंद। ऐसा रूह भेजना खुदावंद। खुदावंद तेरे शत्रुओं को, हालेलुया, हम तेरे कोर्ट के अंदर हाजिर करते हैं। तू खुदावंद इनका न्याय कर। हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के जलाली नाम में भारतवर्ष में तेरी खुशबू फैले, तेरी रोशनी बिखरे खुदावंद, और तेरे नाम का झंडा बुलंद हो। We bless you Jesus. हम तेरे नाम को ऊँचा करते हैं, हम तेरे नाम की मदा सराई करते हैं। हालेलुया। खुदावंद अपने लोगों को छूइएगा, अपने लोगों पे अपना हाथ बढ़ाइएगा, अपने लोगों को पवित्र आत्मा से भरिएगा। प्रभु, ये लोग जो आपके दास के द्वारा आपका कलाम सुनते हैं, इनके जीवन रूपांतर हो जाएँ। ये लोग खुदावंद तेरे सच्चे कलाम की खिदमत के द्वारा तेरी जलती मशालें बन जाएँ, तेरी फ्लेम्स बन जाएँ खुदावंद। और खुदावंद ये एक एक जन हजारों लोगों को तैयार करे, जलाली दुल्हन को तैयार करे, तेरे काम को फैलाए। खुदावंद ऐसा काम कीजिए, छूइए एक एक जन को खुदावंद, भरिए पवित्र आत्मा से। खुदावंद जी, हमारा ये दिन, it is God filled day, it is God blessed day. Hallelujah. If it is the, it is the night for you and the day is about to come, like people in Britain, your remainder of the night and the following day is going to be glorious. If this is evening for people like in the United States and Canada and night is falling, your night is going to be blessed and the following day is going to be glorious. Hallelujah. खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। खुदावंद आप सबको अपने खून में छिपा के रखे। हालेलुया। आशीषित करे। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आमीन। आप सबको जय मसीह की। मैं फिर एक बार आपको बताना चाहता हूँ, मैंने कल कहा था कि हम लोग कुछ बच्चे हैं जिनके लिए अभी हम लोग बेड वगैरह, कुछ साइकिल्स वगैरह अरेंज किया है। कुछ और सामान है बच्चों के लिए जो चाहिए वहाँ पे। ग्यारह बारह के करीब बच्चे हैं कुल मिला के। तो कुछ थोड़ा और कंस्ट्रक्शन का काम भी बाकी है थोड़ा सा। वहाँ पे एक चर्च है जहाँ प्लास्टर वगैरह का काम है। तो अगर खुदावंद आपके दिल से बातें करे, बोले खुदावंद आपसे, परमेश्वर के उस काम के लिए जहाँ बच्चे हैं, बच्चों के लिए, और जो संग में चर्च है उसके अंदर कुछ काम है प्लास्टर वगैरह का, कोई बीज बोने के लिए खुदावंद आपसे कहे तो प्लीज़ मुझे बताइएगा, मुझे मैसेज कीजिएगा कि आप बोना चाहते हैं।
परमेश्वर आपको बहुत बहुत आशीष दे, परमेश्वर आपको फलवंत करे, परमेश्वर आपको बीजों से भर के रखे ताकि आप हमेशा बोने वाले हों। परमेश्वर आपको उस जगह पे रखे जहाँ पे आप पृथ्वी की कौमों को उधार देंगे और किसी से उधार लेंगे नहीं। मैं यहोवा परमेश्वर की आशीषों को आप पे बोलता हूँ। यहोवा परमेश्वर कहता है, यदि तुम मेरी आज्ञाओं को मन चित्त लगा के सुनो और चौकसी से उनकी पालना करो, मेरे हुक्म, मेरी विधियाँ, मेरी वाचा का सम्मान करो, तो मैं पृथ्वी की कौमों में से तुम्हें शिरोमणि करूँगा। तुम पूछ नहीं बनोगे बल्कि सिर बनोगे। मैं अपने स्वर्गीय भंडारों को खोलूँगा और उत्तम और चुनी हुई बरकतों की बारिश तुम्हारे ऊपर करूँगा, यहाँ तक कि तुम्हारे घर में रखने की जगह ना होगी। और प्रभु कहता है, तुम्हारे दुश्मन तुम्हारे विरुद्ध में एक मार्ग से आएँगे, लेकिन मैं उन्हें सात रस्तों से खदेड़ूँगा। यहोवा का वायदा आपके शत्रुओं के संग लड़ाई करेगा अगर आप यहोवा के संग संग चलो। और यहोवा परमेश्वर कहता है, तू पूछ नहीं होगा, सिर होगा, तू नीचे नहीं होगा, ऊपर होगा, तू पृथ्वी की कौमों में शिरोमणि होगा, तू उधार लेगा नहीं बल्कि जाति जाति को उधार देगा। परमेश्वर कहता है, मुबारक होगा, धन्य होगा तेरी परात के अंदर गुंदा आटा, तेरी किचन के अंदर फूड कमोडिटीज, बरकत आएगी तेरे अन्न पे, तेरे जल पे, तेरे पानी पे, तेरी देह का फल मुबारक होगा, तेरी औलाद धन्य होगी, तेरे जानवरों का फल धन्य होगा, पृथ्वी का फल तेरे लिए प्रचुर मात्रा में पृथ्वी पैदा करेगी, चारों ओर से बरकत बरसेगी तेरे जीवन पे और स्वर्गीय ओस तुझे ड्रेंच करेगी। हालेलुया। अगर तू यहोवा परमेश्वर की विधियों और हुक्मों की पालना करे, मन चित लगा के चौकसी से अपने परमेश्वर यहोवा के पीछे चले। हालेलुया। खुदावंद आपका धन्यवाद करते हैं। खुदावंद हम गौरव कुमार सैमुअल की माता को भी आपके आगे लाते हैं। हम प्रार्थना करते हैं कि आप अपना हाथ बढ़ा के उसे छुएं और चंगा करें अपने लहू की कुदरत के द्वारा। खुदावंद मैं सुरेश कुमार को आपके लहू में छिपाता हूँ, उनके घराने को, मीना कुमारी को आपके खून में छिपाता हूँ, आपकी आशीषों को मैं खोलता हूँ इनके ऊपर, आपके लहू का मसा खोलता हूँ। मीना कुमारी को खास करके खुदावंद मैं आपके खून के साए के नीचे छिपा देता हूँ, आपकी रिवन साइड के पास लाता हूँ जहाँ भाला मारा गया और खून और पानी बह निकले फुहारे की तरह। उस फुहारे के नीचे मीना कुमारी को लाता हूँ, इनके घराने को, इनकी संतान बच्चों को लाता हूँ और आपकी खून की प्रतिज्ञा के साथ बांधता हूँ। खुदावंद आशीषित करें इन्हें, पूजा बिष्ट को अपने लहू में छिपाएं। खुदावंद आशीषित करें, फलवंत करें। मैं आपके खून के साए के नीचे इन सब लोगों को लाता हूँ, जितने ऑनलाइन हैं सबको एक बार फिर आपके लहू के साए के नीचे लाता हूँ। आशीषित करें, फलवंत करें खुदावंद। हालेलुया। आइए मिलके गाएं मेरे साथ। खुदावंद आपका धन्यवाद यीशु के नाम में मिलके गाएं। ते उस तो बरकतां सब लोग पावन, ते उस तो बरकतां सब लोग पावन। ते कौमां उस दियाँ धन्नवाद गावन। ते कौमां उस दियाँ धन्नवाद गावन। जो इसराइलियाँ दा रब खुदा है, जो इसराइलियाँ दा रब खुदा है, अजायब काम करदा तन सदा है। खुदा दा पाक ना है शान वाला, खुदा दा पाक ना है शान वाला। सदा तीकल मुबारक ओ रहेगा। ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਉਸ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਸਾਰੀ। ਕਹੋ ਆਮੀਨ ਆਮੀਨ ਫਿਰ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ। ਸਤਾਇਸ਼ ਬਾਪ ਬੇਟੇ ਪਾਕ ਰੂਹ ਦੀ, ਸਤਾਇਸ਼ ਬਾਪ ਬੇਟੇ ਪਾਕ ਰੂਹ ਦੀ, ਸਦਾ ਤੋਂ ਹੈ ਸਦਾ ਤੀਕਲ रहेगी, रहेगा नाम सदा तीकल मसीह दा, रहेगा जब तलक सूरज रहेगा, रहेगा जब तलक सूरज रहेगा। ये जो सूरज है ना भाई और बहनों, ये ये कॉस्मिक सूरज नहीं है, ये सूरज है मलाकी नबी की किताब चार अध्याय में। ये सूरज खुद खुदावंद यीशु मसीह है। हालेलुया। आज दिन में मैं फिर आपसे मुलाकात करूंगा, परमेश्वर के वचन की संगति करेंगे। तो फेसबुक पे आप देखिएगा मैसेज में भी around ten o'clock, between ten to eleven मैं मैसेज डाल दूंगा, और शाम को फिर एक मीटिंग होगी और दिन में भी हम मिलके प्रार्थना करेंगे आज दिन में, क्योंकि सिर्फ मैं अपने ग्रुप के लोगों को ये बता रहा हूँ कि हम फास्टिंग में हैं तीन दिन की, और इन तीन दिनों में हम प्रार्थना इंटरसेशन करेंगे परमेश्वर के आगे और आराधना करेंगे परमेश्वर की। तो आप अपना प्रेयर रिक्वेस्ट मुझे भेज सकते हैं, मैं पर्सनली भी जो ज़रूरतमंद लोग होंगे उनके लिए प्रार्थना करूंगा। तो एक प्रार्थना का सेशन आज हम करेंगे, केवल एक घंटे के लिए इंटरसेशन, आराधना, स्तुति, प्रार्थना। तो please keep checking on my Facebook, Facebook पे नज़र रखिएगा। प्रभु आप सबको बहुत आशीष दे, हालेलुया, फलवंत करे और स्वर्ग के झरोखे आपके ऊपर खोले और अपने चेहरे का तेज आपके चेहरे पे बरसाए। हालेलुया। सबको जय मसीह की।